Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ Priyanka. सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Mamaearth Ubtan nourishing cold cream की रिव्यू। एंड ये जो क्रीम है ये cold cream है, इन्हें मैंने नायका से परचेज़ किया है। इनका जो प्राइस लिया है वो है वन सेवेंटी फोर रुपीज़, क्योंकि मैंने इनका छोटा जो डब्बा है वो मैंने परचेज़ किया है। एंड ये हंड्रेड ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ आती है दोस्तों। एंड आप सबसे पहले छोटा वाला डब्बा जो है वो आप परचेस करके यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको अच्छा लगेगा तो ही आप बड़ा वाला टब यूज़ कर सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। क्योंकि सबसे पहली बात है कि प्रोडक्ट जो होती हैं वो आपकी स्किन पे सूट हो रही है कि नहीं, आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं, ये देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसीलिए मैंने आपको ये बात मैंने आपके साथ शेयर किया। मैं हमेशा ऐसा ही करती हूँ। तो दोस्तों ये जो क्रीम है आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरीके का क्रीम है, एकदम ही येलो कलर की इसका टब है। एंड यहाँ पे लिखा गया है Mama Earth, इनकी जो ढक्कन है यहाँ पे लिखा गया है Mamaearth Ubtan nourishing cold cream with turmeric and saffron. So दोस्तों cold cream जो होती हैं वो सर्दी की मौसम के लिए बहुत अच्छी होती है, जैसे कि निविया की cold cream, पॉन्ड्स की cold cream, वैसे ही Mama Earth की ubtan cold cream है ये। एंड cold cream आप हमेशा सर्दी के मौसम पे बहुत अच्छी तरीके से अपनी स्किन को मॉइस्चराइज करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। एंड ये जो cold cream है ये मुझे कैसा लगा वही एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूँगी, तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा। सो, इसका प्राइस तो मैंने आपको बता दिया है, इनका जो मैंने कहाँ से लिया है वो भी मैंने आपको बता दिया है। आप Mama Earth की आउटलेट से भी इन्हें परचेस कर सकते हैं। Okay and ubtan cold cream पे जो है वो है टर्मरिक है, साफरन है, ठीक है। ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज करती हैं। सो, दोस्तों मैं ये जो क्रीम है इन्हें मैं अभी एक हफ्ते से मैं इन्हें यूज़ कर रही हूँ, तो मुझे इतना अच्छा लगा है ये क्रीम कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। मैं इन्हें बार बार परचेस करना चाहूँगी, मतलब हमेशा मैं इन्हें परचेस करना चाहूँगी, क्योंकि ये क्रीम इतना अच्छा काम किया है मेरी स्किन पे। बिल्कुल भी मतलब आपकी अगर बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है, अगर आपको बहुत ज़्यादा नरिशमेंट मॉइस्चराइजिंग की ज़रूरत पड़ती है आपकी स्किन पे, तो मैं आपको बोलूँगी कि आप Mama Earth की जो cold cream है आप एक बार ट्राई करके डेफिनेटली देखिए। ये आपकी स्किन को तुरंत मॉइस्चराइज करती हैं, एकदम ग्लोइंग करती हैं, सॉफ्ट त्वचा आपकी बनाती हैं। एंड बिल्कुल भी ड्राइनेस का उसके बाद पता नहीं चलता है कि आपकी स्किन ड्राई भी है। ओके, इतना अच्छा मॉइस्चराइजिंग क्रीम है ये। ये मेरी स्किन को एकदम हेल्दी, ग्लोइंग एंड प्लम्पिंग बना दिया है कि मैं एकदम शॉक्ड हूँ इस क्रीम से।
कि ये एकदम मेरी स्किन का ही क्रीम है, एकदम मेरी टाइप का क्रीम है। एंड ये जो क्रीम है ना, ये आप इस तरीके से ओपन करेंगे, आप देख सकते हैं ये इसका ढक्कन है एंड यहाँ पे एक पेपर दिया गया है, इसे आप हटा भी सकते हैं। एंड देख सकते हैं आप ubtan cold cream है, ये कुछ हल्का सा येलोइश अंडरटोन पे क्रीम है, जैसे कि बटर स्कॉच आइसक्रीम हो वैसा ही इनका कलर है। एंड ये ना एकदम जैसे कि बटर आप खाते हैं ना, बटर का कलर है इनका। एंड सबसे बड़ी बात है, जब आप इन्हें ट्राई करेंगे आपकी स्किन पे, जब आप इन्हें ब्लेंड करेंगे, अप्लाई करेंगे, तो ये बिल्कुल बटर की तरह ही अप्लाई होता है। मतलब जैसे कि मक्खन होती है ना, एकदम मक्खन की तरह ये आपकी स्किन पे अप्लाई होता है। इसका टेक्सचर बिल्कुल मक्खन की तरह है एंड इसका कलर भी एकदम बटरी कलर है एंड बटरी सॉफ्ट क्रीम है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा है। एंड इतना नरिशमेंट, इतना ग्लोइंग क्रीम है ये, इतनी अच्छी तरीके से ये मेरी स्किन को मॉइस्चराइज़ किया है कि मैं बहुत खुश हुई हूँ इस प्रोडक्ट से एंड मैं इन्हें हमेशा परचेस करना चाहूँगी। एंड इनका कलर येलो कलर इसीलिए है हल्का सा, क्योंकि इसमें टर्मरिक दिया गया दिया गया है, जैसे कि हल्दी। हल्दी आपकी स्किन की टैनिंग को दूर करती है, एक्नी प्रोन स्किन के लिए भी बेस्ट माना जाता है, तो इसीलिए इनका जो कलर है वो थोड़ा सा हल्का सा येलो कलर है, लेकिन नहीं, वो कलर आपके चेहरे पे नहीं दिखेगा, बस क्रीम का कलर येलो है। ओके, एंड वो कलर uh, मतलब जैसे कि हल्दी लगाने के बाद येलो हो जाता है स्किन, वैसा बिल्कुल भी नहीं होगा। ओके, सो ये क्रीम ओवरऑल मेरे लिए बेस्ट क्रीम है, क्योंकि मेरी स्किन एकदम ड्राई, एकदम ही रूखा सूखा क्रीम सॉरी स्किन हो जाती है विंटर में, तो ये क्रीम मेरे लिए बेस्ट है। जैसे कि मैं अब तक निविया बहुत ज़्यादा प्रेफर करती थी, मैं अपने लिए निविया बहुत ज़्यादा यूज़ करती थी एंड निविया तो सबके घर में होती ही है, निविया का बात ही कुछ अलग है एंड निविया सबको पसंद भी आती है। लेकिन मैं कहीं ना कहीं आपको बोलूँगी कि ये निविया से भी ज़्यादा मुझे अच्छी लगी है ये क्रीम। इनका मॉइस्चर पावर मुझे बहुत अच्छा लगा है, बहुत ज़्यादा क्रीमी है, बहुत ज़्यादा ब्लेंडिंग अच्छी तरीके से हो जाती है एंड स्किन को तुरंत सॉफ्ट बनाती हैं, तुरंत ग्लोइंग बनाती हैं। तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी है इस क्रीम की, मैं इनकी तारीफ़ जितनी भी करूँ उतनी ही कम है। तो चलिए इस क्रीम पे जो जो इंग्रेडिएंट्स है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले ये डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड प्रोडक्ट हैं बिल्कुल भी, एंड ये light and non greasy product हैं, ठीक है। एंड ये ऑल टाइप स्किन प्रोडक्ट हैं, मेड सेफ प्रोडक्ट हैं ये, ओके। एंड uh, ये जो क्रीम uh, है, इन्हें सबसे बड़ी बात है कि आप इन्हें फेस एंड बॉडी दोनों एरिया पे आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इसे सिर्फ और सिर्फ आप फेस पे अप्लाई करें, इन्हें आप अपने बॉडी पार्ट पे भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये ना बॉडी बटर का भी काम करता है, क्योंकि ये इतना बटरिंग क्रीम है कि ये बॉडी बटर का भी, का भी काम करता है। आपको अलग से बॉडी बटर खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है, यही आपका फेस एंड बॉडी बटर का ही काम करता है। ओके, तो जैसे कि बॉडी बटर हम लोग परचेस करके यूज़ करते हैं तो वैसा आपको परचेस करने की उतनी ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये वैसा वाला ही काम करती है बॉडी के लिए। एंड ये जो क्रीम है इसमें ग्लिसरीन है, एक्वा है, विटामिन ई है, एलोवेरा जेल है, आलमंड ऑयल है, साफरन एक्सट्रैक्ट है, टेरमेरिक ऑयल है, टेरमेरिक एक्सट्रैक्ट है, okay, and organic turmeric oil है इसमें। सो, इसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट्स है, फ्रेगरेंस है इसमें, ठीक है, सोडियम है इसमें, बहुत सारे अच्छे अच्छे चीज़ें हैं, कार्बोनेट है इसमें, सोडियम ग्लूकोनेट है इसमें, तो बहुत सारे अच्छे अच्छे चीज़ इसमें है जो आपकी स्किन को बहुत ही अच्छी तरीके से मॉइस्चराइज करती हैं, डीपली नरिशमेंट करती हैं एंड ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से बना हुआ प्रोडक्ट है। तो इन्हें आप अपने बॉडी एंड अपने फे, फेस दोनों एरिया पे आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। ओके, एंड सो uh, ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों ये मुझे ओवरऑल बहुत अच्छी लगी है cold cream. तो मैं इन्हें आपको हाईली सजेस्ट करूँगी, ये cold cream आप डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा अपनी स्किन के लिए अगर आपकी बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है एंड विंटर के लिए अगर आप एक अच्छा cold cream चाहते हैं तो। एंड ये ubtan cold cream अगर आप यूज़ करते हैं, अगर आपकी शादी होने वाली है, आप कोई ब्राइडल ब्राइड बनने जा रहे हो तो ब्राइडल के लिए आप ना ये एक अच्छा सा क्रीम आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें वो सब ब्राइड ब्राइडल के लिए वो सब इंग्रेडिएंट्स हैं जो एक ब्राइड्स यूज़ करती हैं घर की उपटन की चीज़ें। तो ये क्रीम भी कुछ वैसा ही है जो आपकी स्किन को बहुत ही हद तक हेल्दी एंड मॉइस्चराइज करके रखती हैं एंड बहुत ही अच्छा त्वचा हो जाती है आपकी इस तरीके की क्रीम अप्लाई करने के बाद एंड मुझे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। ओके, तो चलिए दोस्तों मैं इसे आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ अपने फेस पे।
सो, दोस्तों ये है Mama earth की ubtan nourishing cold cream and ये बहुत ही अच्छा आपकी स्किन को नरिशमेंट करती है एंड मैं आपको पास से दिखा रही हूँ इनकी टब। आप देख सकते हैं कितनी क्यूट पैकेजिंग के साथ ये आती है एकदम येलो कलर की एंड छोटा सा डब्बा ही है ये एंड इसकी क्रीम की जो क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा और स्मूथ है एंड आप इसकी क्रीम की क्वालिटी देख सकते हैं कितना ज़्यादा सुपर क्वालिटी है इनकी जो आपकी स्किन को एकदम डीपली हाइड्रेट करने के लिए मॉइस्चराइज करने के लिए काफ़ी है। एंड ये क्रीम मैं आपको हाईली सजेस्ट करूँगी आप अपने skin care routine पे ज़रूर से इसे रखें एंड ड्राई स्किन वालों के लिए बिल्कुल मैं सजेस्ट करूँगी। इसमें टर्मरिक है जो आपकी स्किन की एक्नी को दूर करती हैं, टैनिंग को दूर करती हैं। सफ़रन आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा फेयर एंड लाइट बनाने में हेल्प करती हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा टैनिंग हो गए हो, अगर आप थोड़ा सा फेयर होना चाहते हैं। सो, हम लोग जैसे कि घर में उपटन बना के यूज़ करते हैं ना, वैसा वाला ही इसका कुछ कुछ फीलिंग मुझे लगा ये क्रीम। लेकिन ये एक क्रीम है, मॉइस्चराइज़र है, तो ये मॉइस्चराइज़र का ही काम करेगा। एंड अच्छी तरीके से ये जो मॉइस्चराइज़र है इन्हें आप अपने स्किन पे अप्लाई करके उसके बाद आप मेकअप भी कर सकते हैं। इससे आपकी स्किन बहुत ही अच्छी तरीके से मेकअप आपकी स्किन पे बैठेगा। जितना अच्छी तरीके से आप स्किन को मॉइस्चराइज रखेंगे उतनी अच्छी तरीके तरीके से स्किन पे मेकअप भी आ, आ, बैठेगा एंड मेकअप भी अच्छा लगेगा। सो, आप देख सकते हैं तुरंत ये मेरी स्किन पे ड्राई हो गया है, एब्जॉर्ब हो गया है सॉरी। एंड उसके बाद आ, मैं ये जो क्रीम है इसे अप्लाई करने के बाद अपनी स्किन को थोड़ा सा मैं मसाज कर रही हूँ, क्योंकि मैं ऐसा करती हूँ मॉइस्चराइज़र यूज़ करने के बाद अपनी स्किन को थोड़ा सा टाइटन दिखाने के लिए मसाज करती हूँ। सो ओवरऑल ये जो क्रीम है ये बहुत ही अच्छा ग्लोइंग क्रीम है, बहुत ही आ, मुझे अच्छा लगा है। सो, अगर आप यूज़ करते हैं तो आप मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा एंड अगर नहीं करते हैं तो मैं आपको इसे हाईली रिकमेंड करूँगी।
सो, दोस्तों आपने देखा कि ये क्रीम कैसा है एंड ये क्रीम है बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ऑसम एंड इन्हें मैं आपको हाईली सजेस्ट करूँगी। अगर आप एक अच्छा cold cream चाहते हैं तो मेरे लिए तो ये फेवरेट बन चुकी हैं, बहुत ही अच्छा क्रीम लगा है मुझे ये। एंड um, या अगर मेरी ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो फिर एक लाइक ज़रूर से करके जाइएगा and please subscribe to my YouTube channel and bell icon को ज़रूर से हिट करके रखिएगा ताकि मेरी आने वाली जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास इजीली पहुंच सके। सो मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय। खुश रहिए, हैप्पी रहिए एंड ये क्रीम डेफिनेटली ट्राई कीजिए। So bye bye.